दोस्तों, चाट हम सबको बहुत पसंद है तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चटपटी आलू चाट की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी, सिंपल तरीके से घर पे ही आप एकदम स्ट्रीट फूड से भी बेहतरीन टेस्ट वाली आलू चाट बना के तैयार कर लोगे। इजी स्टेप्स है, बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं है और बहुत ही टेस्टी आलू चाट बन के तैयार हो जाएगी। इसके लिए मैंने मीडियम साइज़ के दो उबले हुए आलू लिए हैं। इन आलू को हमने थोड़ा सा बड़ा साइज़ में स्क्वायर शेप में मैंने इस तरह से काट लिया है। अब एक एक करके हमने दोनों आलू काट लिए हैं, इन्हें साइड में रख लेते हैं। अब हम पैन में दो टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे। इस ऑयल में हमें इस आलू को अच्छे से फ्राई करना है। बढ़िया गोल्डन कलर आए जब तक हमें इसे फ्राई करना है। तेज़ आंच पे ही आप फ्राई कर सकते हैं। इसको बराबर चलाते रहे और चारों तरफ से ये गोल्डन हो जाए, इस तरह से इसको हम फ्राई करके ले लेंगे। ये देखिए, हल्का सा इसका रंग चेंज हो गया है, थोड़ा क्रिस्पी भी हो गया है चारों तरफ से। तो बीच में एक दो बार आप इसे स्टिर करते रहें और फिर आप इसे निकाल लें। तो आलू बनके तैयार है, इसे हम निकाल लेते हैं। अब हम इसके लिए चाट के लिए जो है दही तैयार करेंगे। तो मैंने दो कप दही लिया है। इसमें हम डाल देंगे आधा कप चीनी और साथ ही साथ एक चौथाई चम्मच काला नमक डाल देंगे। इसको अच्छे से फेंट के साइड में रख लेंगे। अब इस आलू को हम अपनी हथेली की मदद से हल्का सा इस तरह से प्रेस कर देंगे, थोड़ा सा फ्लैट कर देंगे उसको प्रेस करके साइड में रख लेंगे इसे। अब दोस्तों आप पैन ले लीजिए। पैन में आप 20 ग्राम बटर डाल दीजिए। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच अमचूर का पाउडर। थोड़ा सा इसको मिक्स करेंगे धीमी आंच पे ही, बिल्कुल जो हमारा बटर है उसमें हल्का सा फ्राई करेंगे स्वाद के अनुसार। नमक भी ऐड कर देंगे और इमीडिएटली ये जो आलू है वो इसमें डाल देंगे। अब हल्के से इनको मिक्स करें कि ये मसाला पूरा आलू में आ जाए। देखिए यहीं पे हमारे चटपटे आलू तो बिल्कुल तैयार है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे और इस तरह से हमारी चाट का जो आलू है वो बनके तैयार है। अब हम इसकी प्लेटिंग शुरू करते हैं। पहले प्लेट में हम आलू रख लेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ। दोस्तों अगर आपको प्रेफरेंस ना हो तो आप ना डालें। साथ ही जो हमने दही फेंट के तैयार किया था वो दही डाल देंगे। इसके ऊपर हम डाल देंगे पुदीने और धनिए की हरी चटनी और साथ ही साथ इमली की मीठी चटनी। थोड़ी सी लाल मिर्च स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर स्प्रिंकल करेंगे और साथ ही साथ इसके ऊपर डाल देंगे बारीक सेव। तो इस तरह से हमने सेव डाल दी है और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। तो इस तरह से हमारी प्लेटिंग ऑलमोस्ट हो गई है। अब थोड़ी सी दही और डालेंगे। इसके ऊपर डाल दीजिए थोड़ी सी हरी चटनी और उसके बाद डाल दीजिए इमली की चटनी। तो बस दोस्तों ये एकदम चटपटी चाट बनके तैयार है। तो एक बार आप इसे ज़रूर बना के ट्राई करें।